हाई हेलो नमस्ते मैं हूँ नेहा आपके साथ और आप सबका एक बार फिर से बहुत स्वागत है NVT TechEd पर हमेशा की तरह इस बार फिर से मैं आपके लिए नौकरी वाला सेग्मेंट लेकर आ गई हूँ और आज बात होने वाली है राजस्थान लोग सेवा आयोग में सीनियर टीचर ग्रेट टू पदो पर भरती के बारे में और सबसे अच्छी बात तो यह है कि आपको पचास हजार से ज्यादा सेलरी भी मिलने वाली है तो इसके पूरी डेटेल्स क्या है आप कब से कब तक अपलाए कर पाएंगे कहां पर अपलाए कर पाएंगे और साथ ही सेलेक्शन के बाद सल्दे कितनी मिलेगी अगर यह जानना है न तो आपको हमारे साथ बने रहना है और इस वीडियो को एंड तक देखना है तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किया आपको सारी चीज़े तू दू पॉइंट बता देते हैं राजस्थान में सीनियर टीचर ग्रेट टू पदो पर बंपर भरती निकलिये अगर आपको इस भरती का हिस्ता बनना है तो वेबसाइट है अगर आपको इस भरती का हिस्ता बनना है तो आपको इसी वेबसाइट पर जाना होगा जाकर अपना फॉर्म भरना होगा और फॉर्म भरने के बाद आप एक्जान देने के लिए पूरी तरह से तयार होगे अब मैं आपको फटा-फट बता देती हूँ कि आपके पास कौन सी योगिता का होना जरूरी है और साथ ही आपका सेलेक्शन कैसे होगा देखिए जो सीनियर टीचर के पद है ना वो संस्कृत के लिए हैं हिंदी के लिए हैं मैथमाटिक्स के लिए हैं सोशल साइंस के अगर आपको अपलाए करना है ना तो आपको छे फरवरी का इंतजार करना होगा छे फरवरी से 6 मार्च तक आप वेबसाइट पर जाकर फॉर्म भर सकते हैं बात अगर क्वालिफिकेशन की हो तो जरूरी है कि आपके पास एजुकेशन में डिग्री या फिर डिप्लोमा हो और साथ ही जो आपका संबंधित विशे है उसमें ग्रैजुइशन का सर्टिफिकेट होना भी मस्ट है मैं आपको ये बात यहाँ पर हलाइट जरूर कर देती हूं कि हट विशे के लिए जो योगिता है जो क्वालिफिकेशन है वो अलग लग दी गई है अगर आप अंग्र ताकि कोई भी कन्फूजन कोई भी जो परिशानी है वो आपके दिमाग में आ रहा है आप शांती से आराम से बैठ कर टाइम से पहले पहले यानि कि 6 मार्ट से पहले पहले अपना फॉर्म भर दे अगर बात हम एज लिमिट की करें तो 18 साल से 40 साल एज लिमिट रखी गई ह तो आपका फॉर्म कंप्लीट नहीं माना जाए गा आप एस ज्यॉनरल काटेईग्री फॉर्म भर रे आपको 600 रुपीजए देनी होगी वहीं एगर अगर आप रिजव काटेग्री की रूप में अप्लाय कर रहे हैं फॉर्म भर र रहे हैं, तो आपको आपको 400 रुपे नहीं कुछ भी नहीं रिटन एक्जाम के बेसिस पर आपको जज किया जाएगा और अगर आप सेलेक्ट हो जाते हैं सीनियर टीचर ग्रेड टू पदो पर तो आपको हर माहिने 37,800 रुपीज से लेकर 50,800 रुपीज तक की सैलरी मिल सकती है तो मौका बहुत अच्छा है साथ ही सैलरी भी बहुत अच्छी है तो आपको मौका नहीं चूकना है टाइम से पहले पहले वेबसाइट पर जाकर अपना अप्रिकेशन फॉर्म भर देना है अगर आपको नौकरी की ऐसी दीटेल्स और जाहिए ऐसे वीडियो और देखनी है तो you know exactly what you have to do जाने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए बेल आइकोन फ्रेस कर दी अगली बार फिर हाजर होंगे एक नई वीडियो एक नई जानकारी के साथ तब तक मुझे आनी नहा को दीजिए अजाज़त स्टे ट्यून टू एन्बीटी टेकेट